बिहार में एंट्री से पहले ही कमजोर पड़ा मानसून, भीषण लू का अलर्ट, जानिए बारिश कब से पड़ेगी। मानसून 2024 बिहार में एंट्री लेने से पहले ही मानसून बंगाल में कमजोर पड़ गया है। मौसम विभाग ने प्रचंड लू का अलर्ट किया है। जानिए कब से बारिश होगी। मानसून 2024 बिहार में प्रचंड गर्मी पड़ रही है और लोग बारिश से राहत मिलने का इंतजार कर रहे हैं। कहने को बंगाल की खाड़ी से आने वाली मानसून की शाखा 31 मई से पश्चिमी बंगाल के इस्लामपुर में डेरा डाले हैं, जो किशनगंज से महज 30 किलोमीटर पूर्व में है। दरअसल मानसून की यह शाखा पूरी तरह कमजोर हो चुकी है। बंगाल की खाड़ी में किसी बड़े मौसमी पैटर्न के बनने के संकेत भी नहीं है कि यह कहा जाए कि यह फलां तारीख तक मानसून आगे बढ़ सकता है। इन मौसमी दशाओं के बीच जानकारों का कहना है कि अरब सागर से आने वाली मानसून की दूसरी शाखा बिहार में दक्षिणी बिहार में छिटपुट बारिश करा सकती है। मानसून कर सकता है मायूस। दरअसल मौसमी विज्ञानी साफ कर रहे हैं कि अरब सागर की मानसून शाखा बारिश कराने के लिहाज से इतनी प्रभावशाली नहीं होगी कि वह पूरे बिहार को भिगो दे। दरअसल करीब ढाई हजार किलोमीटर दूर से आते आते मानसूनी हवाएँ नमी मुक्त हो जाती है। अंततः बंगाल की खाड़ी के मानसून पर बिहार को निर्भर रहना पड़ सकता है, क्योंकि उसकी पुरवैया में नमी पर्याप्त होती है। हालाँकि बिहार के आसपास के इलाकों में साइक्लोनिक सर्कुलेशन बन रहा है। इसकी वजह से आंधी पानी की स्थिति राज्य के अधिकतर हिस्सों में खासतौर पर पंद्रह माइनस सोलह जून से बन सकती है। इससे कुछ समय के लिए राज्य के पारे में गिरावट आ सकती है। आज भी रेड अलर्ट। आईएमडी पटना के पूर्वानुमान के मुताबिक 13 और 14 जून को पटना, अरवल, बक्सर, भोजपुर और औरंगाबाद में बेहद घातक लू चल सकती है। इस बात के मद्देनजर आईएमडी ने 13 जून को इन जगहों के लिए रेड अलर्ट जारी किया है। इधर बुधवार को शेखपुरा, अरवल और भोजपुर में राज्य का सर्वाधिक उच्चतम तापमान क्रमशः चौवालीस दशमलव आठ, चौवालीस दशमलव सात और चौवालीस दशमलव सात डिग्री सेल्सियस दर्ज किया गया है। यहाँ घातक लू दर्ज की गई है। इसके अलावा पटना, गया, छपरा, डेहरी, गोपालगंज, जमुई, बक्सर, वैशाली, औरंगाबाद, राजगीर और जीरादेई में भी जबरदस्त लू दर्ज की गई है। मानसून को लेकर बोले आईएमडी के निदेशक, अभी बिहार में मानसून प्रवेश को लेकर कोई पूर्वानुमान नहीं है, क्योंकि बंगाल की खाड़ी से आने वाला मानसून पश्चिमी बंगाल में बेहद कमजोर हो गया है। हालाँकि अरब सागर से आने वाली मानसून की शाखा तेजी से आगे बढ़ती दिख रही है। अगर वह बिहार तक पहुँचती है तो दक्षिण बिहार के बेहद सीमित इलाके को ही प्रभावित होगा। इसका बिहार को कोई खास फायदा नहीं होने वाला है। उत्तर प्रदेश में 18 जून तक कम होगी गर्मी की लहर, मानसून से राहत मिलेगी। उत्तर प्रदेश में 18 जून तक कम होगी गर्मी की लहर, मानसून से राहत मिलेगी। उत्तर प्रदेश के निवासी 18 जून तक चिलचिलाती गर्मी से कुछ राहत की उम्मीद कर सकते हैं, क्योंकि मौसम रिपोर्ट के अनुसार स्थितियों में बदलाव आने वाला है। राज्य के कई जिलों में तापमान 45 डिग्री सेल्सियस से अधिक हो गया है, जिसमें पूर्वी प्रयागराज में तापमान सैंतालीस डिग्री सेल्सियस तक पहुँच गया है।
वाराणसी, बहराइच, हमीरपुर, बुलंदशहर, लखनऊ, हरदोई और बरेली जैसे शहरों में भी तापमान 44 से 46 डिग्री सेल्सियस के बीच रहा है। इस कारण बढ़ रही गर्मी, ये लंबे समय से जारी हीटवेव इंडो गैंगेटिक मैदानों, विशेष रूप से उत्तर प्रदेश में, हाल के वर्षों में देखी गई सबसे गंभीर हीट वेव में से एक रही है। इस लगातार गर्मी के पीछे का कारण लगातार शुष्क मौसम, साफ आसमान और गर्म, शुष्क पश्चिमी हवाएँ हैं। ये हवाएँ सिंध, बलूचिस्तान और थार रेगिस्तान के शुष्क क्षेत्रों से आती हैं, जिससे गर्मी और बढ़ जाती है। 18 जून के बाद बदलेगा मौसम, हालाँकि अब राहत की उम्मीद है। 18 जून से मौसम में बदलाव की संभावना है। पूर्वी उत्तर प्रदेश और बिहार के आसपास के क्षेत्रों में एक चक्रवाती परिसंचरण बनने की उम्मीद है। इसके अलावा इस परिसंचरण से उत्तराखंड की ओर एक ट्रफ बढ़ेगा, जो उत्तर प्रदेश की तराई क्षेत्रों को प्रभावित करेगा। इससे आर्द्रता में वृद्धि होगी, जिससे मानसून के धीरे धीरे आने का मार्ग बनेगा। मानसून पहले पूर्वोत्तर उत्तर प्रदेश में पहुंचेगा और फिर 20 या 21 जून तक उत्तर पश्चिमी भागों की ओर बढ़ेगा। बारिश देगी गर्मी से राहत, भीषण गर्मी से राहत बारिश के रूप में आएगी। 18 जून से पूर्वी उत्तर प्रदेश में बारिश की गतिविधियाँ तेज होने की उम्मीद है। 20 जून तक राज्य के मध्य भागों में भी छिटपुट बारिश होने की संभावना है। ये बहुप्रतीक्षित मानसूनी बारिश न केवल भीषण गर्मी से राहत लाएगी, बल्कि उत्तर प्रदेश में जल स्थिति में भी काफी सुधार करेगी। राज्य के सूखे क्षेत्रों को अंततः अच्छी बारिश मिलेगी, जिससे मिट्टी की नमी बढ़ेगी और जल की कमी पूरी होगी। वेदर रेन, दिल्ली बिहार वालों के लिए गुड न्यूज, इस दिन से होगी झमाझम बारिश। बिहार मानसून रेन, उत्तर भारत के की राज्य भीषण गर्मी की मार झेल रहे हैं। मौसम विज्ञान केंद्र पटना के अनुसार दक्षिण पश्चिम मानसून तीन से चार दिनों के दौरान उड़ीसा तटीय आंध्र प्रदेश और उत्तर पश्चिम बंगाल की खाड़ी के कुछ हिस्सों में आगे की ओर बढ़ने की संभावना है। हालाँकि विभाग की ओर से मानसून आने को लेकर अभी कोई जानकारी नहीं दी गई है। वेदर, गर्मी से बेहाल झारखंड, इस दिन होगी मानसून फोरकास्ट, प्री मानसून इस तारीख से शुरू, आज इन जिलों में आंधी बारिश का येलो अलर्ट। Monsoon forecast, Rajasthan में मानसून को लेकर अभी स्थिति स्पष्ट नहीं हुई है। कारण है कि बंगाल की खाड़ी से आने वाला मानसून अभी कमजोर है। मौसम केंद्र जयपुर के अनुसार मानसून अरब सागर और बंगाल की खाड़ी से देश के कई राज्यों में आता है। राजस्थान में आने वाला मानसून बंगाल की खाड़ी से आता है। सक्रिय नहीं होने के कारण राजस्थान में जून के आखिरी सप्ताह तक आने की संभावना है। मौसम केंद्र निदेशक राधेश्याम शर्मा के अनुसार राज्य में 20 जून से प्री मानसून की गतिविधियाँ बढ़ जाएँगी। पूर्वी राजस्थान में सामान्य से अधिक बारिश होगी। मानसून फोरकास्ट, इधर गुरुवार को राज्य के कुछ जिलों में आंधी और बारिश छुटपुट गतिविधियाँ जारी रही। इससे दिन के तापमान में कमी देखने को मिली तो कई जिलों में तापमान में बढ़ोतरी देखने को मिली। सबसे अधिक तापमान गंगानगर में छियालीस दशमलव एक डिग्री दर्ज किया गया। आखिरकार गर्मी से राहत पाने के लिए बारिश का इंतजार कर रहे नगर व आसपास के ग्रामीण क्षेत्र के लोगों का इंतजार पूरा हो गया।
गुरुवार शाम को नगर और आसपास के इलाकों में मानसून की पहली बरसात से लोगों के चेहरे खिल उठे। बरसात के बाद तापमान में गिरावट आई, जिसके चलते मौसम खुशनुमा हो गया और लोगों ने तेज गर्मी से राहत महसूस की। गुरुवार को सुबह से ही लोगों को तेज गर्मी के साथ उमस महसूस हो रही थी, जिससे लोग बेचैनी महसूस कर रहे थे। शाम को आसमान में बादल छाने के साथ ही चार दशमलव चार पाँच बजे से बरसात शुरू हो गई। हालांकि इससे पहले भी दोपहर में हल्की बरसात हुई थी, लेकिन बाद में अच्छी बरसात हुई। बरसात के साथ ही हवा में ठंडक आने से तापमान में गिरावट आई, जिससे कई दिनों से प्रचंड गर्मी का दंश झेल रहे लोगों को काफी राहत मिली। आज यहां आंधी बारिश का येलो अलर्ट। बारां, कोटा, दौसा, भरतपुर, धौलपुर, सवाईमाधोपुर, भीलवाड़ा, झुंझुनू और चूरू, झारखंड। आप वेदर गर्मी को कहिए बाय-बाय। झमाझम।